Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज आप सभी को बैकग्राउंड बिल्कुल नया नया लग रहा होगा, है ना? आज ही मेरी रसोई में नहीं है, आज मेरी फ्रेंड के बेटे का बर्थडे है, तो हम लोग उसका बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए खेत पर आए हुए हैं। और यहाँ पर हम लोगों ने भरित पूरी पार्टी रखी है, यहीं केक कटिंग किया है। तो आज का जो हमारा व्लॉग है वो birthdaycelebration है। तो आज दिन भर हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं खेत पर आकर के, वही मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो सुबह तो पूरी बिल्डिंग में जितनी भी मेरी फ्रेंड्स हैं, पूरी विद फैमिली हम लोग खेत पर आए हुए हैं और बैंगन आटा सब कुछ लेके आए हैं। यहीं पर हम लोगों ने बैंगन भूनना है, पूरियां बनानी है और महाराष्ट्रन स्पेशल भरित पूरी की पार्टी है आज। तो यहीं पर सब एंजॉय करेंगे दिन भर और हम लोग सब साथ में मिल करके बनाएंगे। तो मैं रेसिपी के तौर पर तो समझो आपको baigan का भरता मतलब खानदेशी स्पेशल भरित और मिर्ची का ठेसा बनता है, पूरी बनती है, वही शेयर करूंगी। तो आज हम लोग की दिन भर की फुल मस्ती, फुल व्लॉग है, birthdaycelebration. आइए देखते हैं आज हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं।
आज 2नवंबर है और ये जो बच्चा बैठा है इसका नाम है अनव और हम सब एक ही बिल्डिंग में रहते हैं और मेरी फ्रेंड रूबी हैं, उनका बेटा है अनव। आज अनव का बर्थडे है। सब पहले से प्लानिंग थी कि आज हम लोग अनव के बर्थडे पर पार्टी करेंगे और पार्टी घर पर हो या फिर कहीं खेत पर जाएंगे बाहर पे। तो इन दोनों में से पहले ये हुआ कि घर में करेंगे, ये फिर खेत में जाएंगे। ऐसे जो चेंज होते हैं ना प्लान हर घर में, वही हमारे यहाँ भी हुआ। फिर फाइनली ये हुआ कि हम लोग खेत में जा रहे हैं और वहां पर भरित पार्टी होने वाली है। सुबह सुबह सभी लोग नीचे आए हैं अनव को गिफ्ट देने। उदिता, शुभी, दिशा और जो मेरे कमरे के जस्ट बगल में भाभी जी हैं वो हैं, और एक ज्योति भाभी भी हैं, वो नीचे हैं इस वक्त। यानी कि हम टोटल 6 फैमिलीज हैं यहाँ पर इस बिल्डिंग में। और ये मेरी फ्रेंड कीर्ति है और उनकी बेटी उदिता है। तो सबने पहले गिफ्ट दे दिया, पूरी फैमिली सब तैयार। शार्प 9 ए एम में सबको रेडी होना था, सुबह 9 बजे नीचे पार्किंग में पहुंचना है, ऐसा था। तो सुबह सबका नहाना और कुछ हल्का सा नाश्ता किया गया और बस सब रेडी हो गए हैं टाइम से। अनव को गिफ्ट दे दिया है क्योंकि एक बार हम गिफ्ट लेकर वहां जाएं फिर वापस आए, तो कीर्ति ने बोला यहीं गिफ्ट दे देते हैं। ये जो सामान दिख रहा है ये हम सभी लेडीज ने रात में ही पूरी तैयारी की थी, एक एक चीज पूरी लिस्ट बनाई गई थी और फिर सारी चीजें सब तैयार की गई थी कि सिर्फ सब रेडी रहे रात में। हम लोग करीब 11:30-12 बजे तक सब पूरा रेडी करके ही लेटे थे कि सुबह सबको सिर्फ तैयार होना है और निकलना है। सारा सामान नीचे पहुंच रहा है। यहाँ से सीढ़ी दिखती है और सामने वो लिफ्ट लगी हुई है जहाँ वो ग्लास दिख रहा है।
तो कुछ लोग लिफ्ट से आ जा रहे हैं, कुछ लोग सीढ़ी से आ जा रहे हैं। सारा सामान नीचे आया, फाइनली सब पार्किंग में टाइम से बिल्कुल पहुंच गए। हमारी सबसे अच्छी बात लगी मुझे इस ग्रुप में, कोई भी लेट लतीफ नहीं है, सब एकदम टाइम से करते हैं और सब बहुत कोऑपरेट करते हैं। जैसे काम करना है तो सारी लेडीज काम, जो जेंट्स लोगों का काम है सब एक साथ मिलके करते हैं, मिल बांट कर, तो इससे काम का बोझ पता नहीं चलता, सब रेडी हैं। और फिर ये कि सब एडजस्ट करके इस तरह से जाना है। और रेड कलर की जो गाड़ी है ये कीर्ति और राहुल भैया की है। राहुल भैया रेड टी शर्ट में जो है कीर्ति के हस्बैंड हैं। और बस सारा सामान रखा गया और सब ऐसे करके एडजस्ट करके आए, जैसे कुछ लोग गाड़ी में, कुछ बाइक में, कुछ स्कूटी में, सब ऐसे करके खेत पे आ गए हैं। फाइनली सारा सामान आया है, कुछ भी मिसिंग नहीं हुआ, मतलब एक भी चीज ऐसा नहीं हुआ कि अरे ये तो रह गया, होता है ना अक्सर, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सब टोटल सामान। दो छोटे बच्चे दिख रहे हैं, अनव और कुंश, जो कीर्ति के दो बच्चे हैं, एक उदिता और कुंश, और रूबी का अनव बेटा है और आशा की बेटी है उदिता, वो दिशा सॉरी, <laughs> और शुभी और शुभम। फाइनली सिक्स बच्चे हमारी बिल्डिंग में, तीन लड़के और तीन लड़कियां। सब पहले गाड़ी वहां खड़ी की गई, पहले वो शेड देखा गया, वो भी अच्छा था। फिर भैया लोगों ने बोला कि वहां आगे जाके और भी अच्छा है, मतलब पेड़ है, पेड़ की छांव में तुम लोग बिछाओ और बैठो। तो प्लास्टिक वाली जैसी होती ना बोरियों वाला, वो फटा बिछाया गया, उसके ऊपर हम लोग जो सतरंजी दरी वगैरह लाए हैं वो डाली गई और फिर बैठे गए। जो धरना दिया गया ना सुबह से लेके शाम तक, हम लोग चार <laughs> बजे तक खेत पर ही थे। और सोचो यहाँ पास में ही है भुसावल और जलगांव रोड पर जो ये खेत है, भुसावल जलगांव रोड पर। और मॉर्निंग में ही जो केक का ऑर्डर दिया गया था तो वो केक सुबह आना था। ये केक मतलब आशा की फ्रेंड है, उनकी बेटी है, उन्होंने बनाया। ऑर्डर लेते हैं वो लोग केक का। केक बहुत ही अच्छा बनाया उन्होंने, एकदम फिनिशिंग के साथ। देखो इसकी आइसिंग भी है डोरेमोन, और 550 का ये केक दिया उन्होंने, काफी अच्छा है जिस हिसाब से मतलब इस समय मिलते हैं मार्केट में, तो बढ़िया और एकदम फ्रेश था। उन्होंने रात में शायद तैयारी करके रखी क्योंकि अर्ली मॉर्निंग देना था या मॉर्निंग में बनाया होगा, तो सुबह टाइम से वो भी देने आ गई थी। ये भी बहुत अच्छी बात थी, वरना वो टाइम पर फिर कितना एक दूसरे का इंतजार करो, फिर लेट होते हैं। और हम लोगों की ये प्लानिंग थी कि हम लोग धूप निकलने के पहले ही पहुंच जाएं। और जिस पेड़ के नीचे हम लोग बैठे हैं ना, यहाँ शाम मतलब तीन बजे तक कोई धूप नहीं थी। तीन बजे के बाद जब सूरज घुमा, मतलब कि <laughs> सूरज इधर को हुआ, फिर हम लोगों को धूप लगी। तीन बजे तक तो कोई दिक्कत नहीं थी। अब सबसे पहले हुआ कि पहले चलो केक कटिंग करते हैं, क्योंकि बच्चों को इतना पेशेंस कहाँ, केक रखा हो बच्चे शांत बैठ जाएं, सवाल ही नहीं होता। तो बच्चे क्या, बड़ों को भी ये हुआ कि केक कटिंग कर लो, फिर हम लोग अपने अपने काम पे लगेंगे। तो सबने अपनी अपनी बर्थडे कैप लगा ली है, बलून थे तो फुलाए गए हैं बच्चों ने, और सबको एक एक बलून दिया गया है ताकि कोई फोड़ो चाहे पकड़े रहो अपनी इच्छा।
और केक स्टूल में रखा गया है। अन्ना अपनी मम्मी की गोद में बैठे हैं और केक कटिंग। तो जेंट्स लोग तो आग लगाने की जो मतलब तैयारी में थे, क्योंकि बैंगन भूनने हैं तो चले गए थे। और गुप्ता जी रुके हुए हम लोग के पास में, क्योंकि <laughs> एक जन हम लोग को शूटिंग के लिए भी चाहिए था ना। इसके बाद ये हुआ कि केक कटिंग हो जाए तो फिर वो चले जाएँगे, इसलिए हम सब लोग बैठे हुए हैं, छह बच्चे और छह मम्मी लोग। आई नहीं है आज ना यहाँ पर कीर्ति की सास ससुर, वो घर पर हैं क्योंकि उनके ससुर घर पर हैं तो सास भी वहीं पर थी घर पर ख्याल रखने के लिए, तबीयत ठीक नहीं है बाबा जी की, इसलिए। तो बस सब लोग हम लोग हैं और आशा, कीर्ति, रूबी और ज्योति भाभी और कल्पना भाभी और अभिलाषा, हम सिक्स लेडीज दिख रहे हैं ना, यही सिक्स फैमिलीज है हमारे यहाँ और सबके हस्बैंड भी साथ में है। रूबी के हस्बैंड बाहर है इसलिए नहीं है वो। और हम सब लोग बहुत मस्ती करी, खूब एंजॉय किया जी भर के। मुझे तो लगता है 2020 इतना बेकार साल था, मैं बोल रही थी कि ये मतलब पहला दिन है 2020 का जो सबसे खूबसूरत सबसे प्यारा, मतलब सुबह से शाम कब हुई पता ही नहीं चला, फुल मस्ती फुल एंजॉय। और बर्थडे के पहले सबने आरती किया, हल्दी कुमकुम का टीका लगाते हैं, नजर उतारने के लिए नींबू और एक सोने की कोई चीज, तो जैसे रिंग रख ली थी तो सोना और नींबू से उस बच्चे की नजर उतारी जाती है। ये महाराष्ट्र में कल्चर देखा मैंने, ऐसे टीका उतार करके फिर आरती करते हैं और फिर नजर उतारते हैं सोने और नींबू से, फिर वो नींबू ऐसे फेंक दिया जाता है। और ये ऑलमोस्ट सब घर में होता है महाराष्ट्र में। और ये हुआ। और ये काम भाई दूज में भी करते हैं इस तरीके का नजर उतारने वाला, और बर्थडे में तो खैर करते ही करते हैं। और बस फिर केक कटिंग हुआ, सबको दिया गया, पेड़े मीठा बांटा गया और सब एकदम खुश बच्चे, क्योंकि केक <laughs> कटा और अब खाना है तो सब बच्चों को केक दिया गया, सब लोग केक खा लें और बाकी हम लोगों ने सबने एक पीस लिया। और बाकी जैसे जेंट्स दूसरी साइड हैं जहाँ पर वो लोग अपना आग वाग लगा रहे हैं वहां भेज दिया गया, वो लोग वहां पे खा लेंगे। और एक फैमिली और अभी आने वाली है, यानी कीर्ति के पेरेंट्स, उनकी मम्मी, भाई और भाभी। तो जो जिस घर में हम रहते हैं ये घर कीर्ति के भाई का है, जिस बिल्डिंग में हम रहते हैं। और जो भी आएंगी मैं दिखाऊंगी आपको, योगिता भाभी उनके हस्बैंड की है ये, और कीर्ति के वो भाई और भाभी और मम्मी हैं। तो इस तरीके से मतलब फैमिली मेंबर हैं हम सब लोग, ऐसा समझो आप। और वो भी हम लोग की फ्रेंड ग्रुप में ही हैं योगिता भाभी।
तो उन लोगों के लिए भी हम लोगों ने केक अलग से निकाल के रखा और फिर फ़ोटो सेशन तो होना ही है। फिर क्या था, फोटोग्राफी हुई और खूब मस्ती की गई। उनका इंतज़ार था, लेकिन ये था कि केक कटिंग कर लेते हैं ताकि फिर लेट ना हो। खाना वाना बनाना भी यहीं पर है पूरा, फिर खाने पीने में भी टाइम लगेगा। तो सब बच्चों को केक जो देना था ना, तो ये जो हार्डबोर्ड जिसमें ये आया है केक, तो उसी की कटिंग कर करके दे दी गई प्लेट बना करके, क्योंकि ज़्यादा सामान बढ़ाना नहीं था, तो ये था कि जिससे गुजारा हो जाए। यहाँ पे ये बड़ा अच्छा सा ठंडा ठंडा पानी रखा हुआ है, देखो घड़े में ना, मिट्टी के जो घड़े हैं। सबका केक कटिंग होने के बाद मैं और ओम आए, फिर हम लोगों ने जो बाकी के हमारे साथ में है ना भैया लोग, सबको केक दिया। और बस थोड़ा सा टाइम पास ही कर रहे थे हम लोग। खेत खलियान हमारे यहाँ तो देखो खेत किसी मतलब है नहीं हमारी फैमिली में, ना ससुराल में ना मायके में, तो खेतों में मेरा ऐसा जाना वाना कभी हुआ नहीं है। फर्स्ट टाइम मैं आई हूँ खेत में, ऐसे मतलब देखा है लेकिन ऐसे पार्टी शार्टी करने फर्स्ट टाइम आए हैं हम। ये सारे जेंट्स ये देखो आग लगाई इन्होंने और इसके बाद बैंगन भून रहे थे, तो हम केक लेके आए, हमने इन लोग सबको केक खिलाया। और फिर हम लेडीज वाली गैंग में गए, वहां पर काम जो शुरुआत की है उसमें सबको करना था अपने अपने हिसाब से। ये बैलगाड़ी देख के बड़ा मजा आ रहा था, दिल कर रहा था बैठ जाओ इसमें, लेकिन कहाँ कहाँ बैठो। ये देखो रुई के पेड़ हैं, ये रुई के प्लांट्स, कापुस, महाराष्ट्र में कपास उगती है, बहुत होती है, इतना होती है, कापुस फेमस है महाराष्ट्र में, क्योंकि मैंने अपनी आंखों से देखा है। जैसे माना मुर्तजापुर में बोलती हूँ ना, मैं एक छोटे गांव में रही हूँ, खूब देखा है मैंने कापुस वहां, तो ऐसे बैलगाड़ियां भर भर के कपास। और बस अब हम लोगों की गैंग शुरू है काम में, आटा गूंथना। कीर्ति को देखा है ना, आटा गूंथ रही है, इतना सारा सारा आटा खूब अच्छे से उसने मतलब गूंथा। ये भी हर किसी के हाथ में नहीं है, थोड़ा थोड़ा आटा गूंथना अलग बात होती है और ज्यादा आटा गूंथना और अच्छे से मलना, पूरी वाला आटा कितना चिकना बनाया जाता है। और इस आटे में बेसन, गेहूं का आटा, सूजी, चीनी, नमक सब मिक्स करके बनाया गया है ताकि पूड़ियों में सोंधापन रहे और कलर सुर्ख लाल आए। बच्चों ने बलून्स को एक डंडी में लगा दिया, जैसे बलून बेचने वाले नहीं ऐसे बलून लो बलून लो, ऐसा बच्चे खेल रहे हैं अपना एक डंडी में लगा करके। और मुझे काम सौंपा गया है चॉपिंग कटिंग का, क्योंकि देखो मैं नाइफ से कटिंग अच्छी करती हूँ, जितनी बारीक कह दो मैं कर लेती हूँ, तो जितना भी काटा पीटी वाला काम है वो मैं सामने लेके बैठ गई हूँ। चाहे वो मेथी, मूली के पत्ते, मेथी के पत्ते और हरा धनिया, जितनी भी कटिंग करनी है, सैलेड काटनी है, ये सब काम में मैं कर बहुत आसान से मैंने किया।
और यहाँ पर हम सब लेडीज काम कर ही रहे थे, जैसा कि मैंने बताया, दो लोग आटा गूंथ रहे थे और मैं कटिंग कर रही थी और बाकी लोग और बाकी के इतने सारे काम थे। गैस जलाना है क्योंकि अब पूरियां तलनी है, आटा गूंथ गया तो पूरियां बनाई जाएंगी या फिर बैंगन भून करके ले आए जेंट्स। ये देखो इनका बैंगन भूनना हो गया, हरी मिर्ची आई है मोटी वाली, यहाँ पर ठेचा बनता है जो जो आज baigan का भरता बनेगा, इसको महाराष्ट्र में भरित कहते हैं। भरित पूरी की पार्टी होती है। मैंने बोला था ना, वरन बट्टी यानी दाल बट्टी बनाते हैं पार्टीज वगैरह में इस तरीके से। और ये बहुत ही खास भरित होता है इनका, खानदेशी, khandeshi bharit कहते हैं, वांगेचा भरित। तो खानदेशी जलगांव डिस्ट्रिक्ट है जो यहाँ का एरिया, जलगांव भुसावल, ये खानदेश एरिया कहलाता है। और जो आशा है ये खानदेश की ही है, मतलब इन जैसे होता है ना कौन कहाँ का है, ऐसे अकोला डिस्ट्रिक्ट से है ये। नहीं अकोला से नहीं, ये खानदेश तो फिर ये जलगांव वाला हो गया ना, गांव का नाम नहीं याद आ रहा मुझे, आशा ने बताया तो था। तो ये भरित वही छौंकेंगी भैया, जबरदस्त तीखा बनता है, हरी मिर्ची का ठेसा डालते हैं। ये मैंने कटिंग करी है, वो प्याज कांदे की, इसको बोलते हैं कांदे की पात, हरी प्याज, स्प्रिंग अनियन, मेथी, हरा धनिया और मूली, मूली के पत्ते, ये सब काटे गए हैं। इतनी सही है जो हम लोग सारा कल साफ करके लाए थे ना, मेथी के पत्ते चुने थे, लहसुन छीला था, ये सब चीजें हम लोग कल रात में ही करके रखे हुए थे। हरा धनिया साफ करके, मिर्ची की डंठल निकाल करके, वो जो रूबी भगोने में यूं ठोक रही है ना, वो baigan का भरता है। बैंगन भून के आ गए, फिर दो लोगों ने मिलके बैंगन छीला। अब यहाँ पर बड़े भगोने में तेल डाल करके हरी मिर्ची फ्राई की जा रही है। महाराष्ट्र में मिर्ची तली हुई खाने के साथ में ऐसे खाते हैं जैसे सब्जी खा रहे हैं <laughs> मतलब हरी मिर्ची मोटी वाली होती है, ये तीखी नहीं होती है। इस मिर्ची का भरता बनता है, मिर्ची की सब्जी बनती है, मिर्ची फ्राई की जाती है और भरते में भी डालते हैं, उसको ठेसा कहते हैं। तो ये जो अभी कीर्ति ने भगोने में किया ना मिक्स, ये हो गया baigan का भरता तैयार। अभी छौंकेंगे, अभी केवल भरता छील के रखा गया है, तड़का लगेगा अभी। तो पहले ये हुआ कि तेल डाल के गरम करें और मिर्ची फ्राई करके निकाल लें, फिर उसी गरम तेल में जिसमें मिर्ची अभी फ्राई की गई है उसी में भरता छौंक दिया जाएगा। इस हिसाब से सिस्टम से काम हो रहा है। अब आटा गुथ गया तो दो लोगों ने बेलने बैठना है और एक रू मतलब बॉल्स बनानी रहनी है, लोई बनानी है। तो रूबी ने कहा हम लोई बना रहे हैं तेल लगा लगा करके, और मैं पूरी बेलने के लिए अपना चकला बेलन लेके बैठ गई हूँ। यहाँ मिर्ची फ्राई हो गई, ये देखो थाली में। और ये वाली जो हो रहा है ना हरी हरी मोटी वाली मिर्ची, ये पूरी फ्राई करके रखी जाएंगी। अब ये भरता पूरा साफ हो गया, छिलका निकाल के भरता और उसको ऐसे ठेसते हैं, यहाँ पर ऐसे कूटते हैं, जैसे मैंने एक दिन लकड़ी वाला दिखाया था ना, उससे ऐसे ऐसे कूटते हैं भरते को मिक्स करने के लिए, और फिर छौंक लगाई जाएगी। अब बैंगन भुन गया, मिर्ची भुन गई, तो अब जेंट्स लोगों के कोई काम नहीं था, बाकी सब लेडीज वाला काम था तो हम लोग अपना कर रहे हैं और जेंट्स लोग अपने बैठे हैं या इधर उधर काम के लिए भी है।
और हम लोग सारा सामान तो लेकर के ही आए थे याद से। ये देखो, बस देखते जाओ कि इन लोगों ने किस तरीके से इसमें भरता छौंका। जीरा, राई डाली, हरी मिर्ची डाली और जो ठेसा बनता है मिर्ची का, भुनी हुई मिर्ची का पेस्ट पूरा वो डाला। लहसुन का पूरा कूट रही थी ना वो, इतना सारा लहसुन कूट करके डाला गया है, लहसुन भी, कच्चा लहसुन। और बस इस तरीके से डाल डाल करके और थोड़े शेंग दाने भी डाले हैं बैंगन के भरते में। बहुत, और ये मिर्ची फ्राई हुई तो इनके ऊपर नींबू निचोड़ रही है कीर्ति। ये फ्राई फ्राई मिर्ची, इसमें नमक भरा हुआ है, मतलब बीच में से कट का निशान लगाते हैं मोटी मिर्ची में और फिर उसमें नमक भर देते हैं, फिर उसको फ्राई किया नमक लगा करके, ऊपर से नींबू निचोड़ते हैं। तो ये फ्राई फ्राई मिर्ची खाने में तो बहुत मस्त लगती है, जो इस मिर्ची खाने के शौकीन होते हैं वो लोग तो खूब शौक से खाते हैं। और ये देखो भरते में लगाया गया तड़का, तेल अलग देखना चाहिए, जैसे सब्जी में पानी होता है वैसा, तो मतलब अच्छा तेल दिखना चाहिए कि पूरा भरता भुनने के बाद भी ऊपर नजर आए। और ये ढक दिया गया। कुछ भी कहो यार, जो ये जो सोंधापन होता है ना चूल्हे में, मिट्टी में, <laughs> वो चीज, इसके आगे तो आपको मतलब घर का खाना फीका लगने लगेगा, एक अलग सा सोंधापन होता है। और चूंकि ये कढ़ाई चली रही थी, कोजागिरी वाला प्रोग्राम हुआ ही था अभी, वो पूरी वाली कढ़ाई थी, ये गैस हांडी रखी हुई है, ये कीर्ति की जो भाभियां भी आएंगी मैं बताऊंगी। हाँ, ये आंटी आ गई हैं और ये योगिता भाभी हैं, इन लोगों की है ये गैस की सिगड़ी। और अब हम लोग तो जैसे पार्टी करना है तो एक दूसरे से सामान तो शेयरिंग कर ही लेते हैं, तो हम लोगों ने इनके यहाँ से लिया था जब कोजागिरी का प्लान था। और ये स्टील के तसले दिख रहे हैं ना, ये सब जितना जैसे मेरे पास जितना था मैंने अपना सारा जो जो जरूरत का था सब दिया, और जैसे जिनके पास है सबने अपना अपना एक एक सामान होता है ना कि भाई अब सबके पास तो पूरा नहीं होता ना, एक दूसरे से लेते हैं, तो जितना मेरे पास था मैंने दिया, जो भी बर्तन वर्तन, परात, तसले स्टील के, इस तरीके के सब मिल बांट के, तो बहुत मतलब किसी चीज़ की कमी भी नहीं लगी, मैं इसलिए बता रही हूँ। सबके पास कुछ ना कुछ तो मिल ही जाता है, किसी के पास है किसी के पास नहीं है। चलो, ये सैलेड बनी है मेथी की, कच्ची मेथी जो भी मैंने काटी थी ना, उसमें मेथी है, हरा धनिया है, बारीक प्याज है, हरी वाली स्प्रिंग अनियन, और नींबू निचोड़ना है और इसमें डालना है जल जीरा का पैकेट। तो ये सैलेड तैयार हो गई है और इसमें लहसुन भी बारीक काट करके डाले हैं, बारीक बारीक टमाटर भी डाले हैं, तो इसको कहते हैं KOSHIMBIR सैलड। तो ये हो गई। और जैसे पूरियां बेल बेल के रखी हम दो लोगों ने, मैंने और ज्योति भाभी ने, फिर बाद में योगिता भाभी भी आ गई थी, आंटीज भी आई हैं, कीर्ति की मम्मी और भाभी आ गई हैं। भैया आए थे छोड़ने, वो छोड़ के चले गए, उनको काम था, तो बस भाभी और मम्मी रुके हुए हैं और बच्चे हैं दो, जियांश और प्रियांश, बहुत ही क्यूट से बच्चे हैं। तो इन लोगों को भी केक खिलाया गया क्योंकि हम लोगों ने पहले से निकाल के रखा था उन लोगों के लिए। और अब पूरियां गरम गरम बन गई, तो पहले बच्चा पार्टी को बिठाला गया है, तो सारे बच्चे बैठे हैं। तो जैसा कि सिक्स बच्चे थे पहले, अब दो और आए हैं, तो एट बच्चे हो गए। तो यहाँ पर बॉयज़ हैं फाइव और गर्ल्स हैं थ्री तो सबको बिठाला गया। छोटे बच्चे तो कहाँ जल्दी बैठते हैं, आप बस कुरकुरे चिप्स मिल गया तो उसी में लग पड़े, बस फिर खाने की भूख नहीं रहती है आना कुंश को। ये सब बच्चे जो थोड़े बीच के बड़े रहते हैं वो अपना खाने बैठ गए हैं। ये छोटा बच्चा सबसे ज्यादा क्यूट, मतलब ये इतना प्यारा बच्चा है ये जो शुभम के बगल में बैठा है कि मैं क्या बताऊं। इसकी तो हरकतें देख देख के अच्छा लगता है, खुशी मतलब अंदर से महसूस होती है, बहुत ही प्यारा है, अपने में मस्त रहता है और इंजॉय करता है लाइफ को। मतलब बचपन इनको देख के ऐसा लगता है कि बच्चे ही बने रहना चाहिए सच्ची में। और ये कुंश है, बच्चों को तीखा लग रहा है थोड़ा थोड़ा भरता लगेगा ही ऑब्वियसली, मैंने बोला ना बहुत चटक बनता है, तीखा झटारेदार। और ये सैलेड में देखो जलजीरा पैकेट डाल रही है ना कीर्ति का जलजीरा तो एकदम मतलब क्या कहना चाहिए, उसके हर ज्यादातर रेसिपीज में जलजीरा रहता है, उससे मजा आता है। जैसे ये सैलेड खाने में खूब मजा आया, वो जलजीरे वाला टेस्ट ही अलग होता है ना। तो बहुत ये सैलेड बहुत अच्छी थी, यानी कि koshimbir सैलेड मिक्स। ये देखो ग्रीन है पूरा, कच्ची मेथी, बढ़िया हेल्दी, और कुछ भी नहीं है इसमें, नम नींबू और जलजीरा का पैकेट डाला, टमाटर और हरी मिर्च, हरा धनिया और लहसुन। खूब मजा था खाने में, स्वाद आया। और तीखा एकदम झटकारे, क्या कहते हैं, झन्नाटेदार वाला <laughs> baigan का भरता भरित पूरी पार्टी। जैसे ज्यादातर ज्वार बाजरे की रोटी के साथ खाते हैं baigan का भरता है ना, हमने भी फर्स्ट टाइम ही सुना था भरित पूरी, ये खानदेश में ही आके सुना था। ये है योगिता भाभी और इन इनकी ही है ये जो बिल्डिंग है जहाँ पर हम रह रहे हैं। <laughs> बहुत ही क्यूट है, बहुत प्यारी है, मतलब बहुत ही फ्रेंडली नेचर है इनका। ये कीर्ति की भाभी है, छोटी भाभी, दो भाभियां हैं बड़े, इन लोगों की काफी अपार्टमेंट है यहाँ भूसौद में। तो ये लोग काम ही यही करते हैं, इसलिए काफी कह रही हूँ एक्चुअली, मतलब बिल्डरशिप वाला काम करते हैं ना, इसलिए। तो सब लोग अब हम लोग जब जेंट्स लोगों ने खा लिया तो अब हम लेडीज बैठे हैं, और जेंट्स में भी दो लोग गायब, मतलब गायब का मतलब काम से निकले थे, तो वो उन लोगों को अभी ये हुआ कि वो लोग थोड़ा देर से लौटेंगे, राहुल भैया और रा-, राजू भैया। तो बाकी के इन लोगों को बिठाला गया था पहले तीन लोगों को, फिर अभी बाद में बैठेंगे वो लोग आएंगे। और हम लोग खाने बैठ गए लेडीज, गर्मा गर्म पूरी, और वो भी सुबह से, हमें तो कुछ होश ही नहीं था खाने का, मतलब होता है ना कहीं जाना होता है तो टेंशन, घर समेटना, सफाई करना, ये वो बच्चों का करना, जल्दी निकलना है, और मुझे सुबह कपड़े भी धुलने थे, ये सब करके निकले थे। तो सब जो कुछ खाया नहीं था, मतलब चाय पिया, दो ढोकले पीस खाए थे मैंने। अब खाने बैठे <laughs> दो बजे के बाद, और भी मतलब पेड़ की छांव में खुले वातावरण में मजा आ गया था, सब फ्रेंड साथ में खाना और क्या चाहिए है ना। लास्ट में फिर अजवाइन ओवा खाया गया और सब साथ में बैठे हैं। और इसके बाद अब ये था कि बच्चों का डांस, बच्चों का गेम, ये सब भी होना था। और बच्चे तो मतलब फुल इंजॉयमेंट है बच्चों का, इतना मस्ती कर रहे हैं ना बच्चे। और अब जब हम लोग का खाना हो हो ही रहा था तब राहुल भैया और राजू भैया आ गए, जैसे दो लोग जो काम के लिए गए थे, फिर उन लोगों को भी खाना लिया दिया गया। बच्चों का डांस शुरू, सबसे पहले तो झिंगाट, <laughs> मतलब यहाँ पर तो मतलब बच्चों से पूछो ना उनकी चॉइस कि भाई भाई कौन सा गाना लगाया जाए, तो उनको एक ही नाम पता होता है, झिंगाट लगाओ। झिंगाट का डांस <laughs> करने में शुरुआत हुई है बच्चों की। और शुभम इन लोगों के साथ नहीं मिक्स हो पाता, ये देखो मोबाइल, इसलिए मैं दिखा रही हूँ, पापा है इस समय, पापा का मोबाइल है। तो बस फिर क्या, अभी तो क्लास व्लास का भी नहीं कह सकते कि शुभम यहाँ बैठ के बेटा लाइव क्लास कर लो, तो, तो शुभम ये भी नहीं जा सकते हैं, तो अपना गेम में लग गए। और जहाँ पर अब तो मोबाइल तो हर हाथ में रहता है, तो सबसे पहले सेल्फी का होता है, तो ये लोग सेल्फी ले रहे थे ननद भाभी, यानी कीर्ति की भाभी है ना, योगिता भाभी और रूबी, क्योंकि सब लोग इनको जानते हैं क्योंकि हम लोग इनके ही घर में रह रहे हैं, तो सबके साथ बहुत ही फ्रेंडली हैं वो। और सबका सेल्फी और <laughs> गॉसिप, बातें, मस्ती, मजाक। और ये छोटा बच्चा मम्मी के पास देखो अब आया है। और अब लड़कियों का डांस, बट इनका तो ये तो इंतजार में थी लड़कियां ये तीनों, क्योंकि इनको तो नाचना है, <laughs> इनको तो डांस के लिए बैठी थी कि बस अब जब सब कुछ खत्म हो तो अब हम लोग डांस शुरू करें। तो इनका डांस है और हम लोग इन लोगों को उधर देख के मजे ले रहे हैं। अभी ये था कि हम लोग इन लोग को गेम भी खिलाने वाले हैं, फिर रिटर्न गिफ्ट मिलने वाला है बच्चों को, तो बच्चों को बर्थडे में इसलिए तो मजा आता है। और शुभी और उदिता <laughs> दिशा का डांस बहुत बढ़िया, तीनों बच्चे अच्छा डांस करते हैं। और वो तीनों तो कूद लिए, शुभम से कहा गया तो शुभम का तो समझ ही सकते हो ना सब लोग, वो बेचारा गर्दन नीचे करके तो खाना खाने बैठता है। आज तो सोच रहा है ये कि मैं कहाँ आ गया, मतलब अभी घर में होते हैं ना वो बिल्डिंग में, तो ये अक्सर घर में रहता है और हम लोग छत पे होते हैं, क्योंकि इसको ऐसा लगता है इसके साथ के बच्चे नहीं, वो छोटे बच्चे ज्यादा छोटे हो जाते हैं। और ये शुभी तो मिक्सअप हो जाती है इन लड़कियों के साथ, छोटी है फिर भी। शुभम को और लगता है फिर भी काफी टाइम इसने उन लोगों के साथ बातें करी, इनके साथ रहा। मैं तो दूर से देख के यही सोच रही थी, और फिर मुझे एकदम से याद आया, अरे कैप रह गई भैया, ये जियांश प्रियांश को तो लगाना ये है। जियांश बहुत ही क्यूट है, जियांश भी एकदम मस्त बच्चा है, बोलता बड़ा प्यारा है, और प्रियांश तो कमाल बच्चा है। और यहाँ पर फिर जब नाचना कूदना भी हो गया तो चलो खेत खलियान फोटो शूटिंग। <laughs> यहाँ पर मिर्ची के छोटे छोटे से पौधे लगे हैं, छोटी छोटी सी मिर्चियां लगी हैं। और ये जितने बड़े पेड़ दिख रहे हैं झाड़, ये सब बैंगन के पेड़ हैं। इनको देख के तो मुझे अपना रेलवे क्वार्टर की याद आ गई। हमारा रेलवे क्वार्टर था ना जो पाचोरा, वहाँ हमने काफी किचन गार्डनिंग करी थी। तब हमने एक बार बैंगन लगवाए थे, भिंडी लगवाई थी, तो मुझे वही याद आ जाता है देख करके बैंगन के पौधे। और ये रेलगाड़ी बनाई गई सारी लेडीज, फिर ये हम लोगों का फोटो सेशन, यहाँ ठीक रहेगा कि वहाँ ठीक रहेगा, ऐसे खड़े हो कि वैसे खड़े हो, ये सब भी हुआ। फिर सेल्फी एल्फी भी चली कुछ ऐसे साथ में।
और फिर बच्चों की फोटोग्राफी और इतना चारों तरफ़ ग्रीनरी देख के इतना अच्छा लग रहा है, या तो इस तरह की ग्रीनरी हमने ट्रेन में देखी है और या फिर जैसे कहीं जैसे ट्रैक में जाते हैं ना, मेरे हस्बैंड पहले ट्रैक मेंटेनेंस में थे, तब वो जा और फ़ोटो शूटिंग भी हो गई मतलब छक गए फ़ोटो वोटो खिंचा के भी। तो अब ये हुआ चलो गेम करो, क्योंकि अब बच्चों को गेम होगा, तब गिफ्ट्स मिलेंगे, फिर उनको चॉकलेट खाने को मिलेंगी। तो हम लोग को म्यूजिकल चेयर करना था। अब यहाँ चेयर तो है नहीं, म्यूज़िक तो लगा दिया गया तो स्लीपर चप्पल सब बच्चों की जो थी, वो ऐसे रख दी गई दूर दूर यानी जिस साइड से चप्पल पहनते हैं, पैर डालते हैं, अगर उस एक इस साइड, एक उस साइड, ऐसे एक सीधी, एक उल्टी, एक सीधी, एक उल्टी, ऐसे चप्पल रख दी गई। और जहाँ से पैर डालते हैं उस साइड आपको आना है। जैसे चेयर में बैठने के लिए होता है ना कि हम यहाँ बैठ रहे हैं तो एक सीधी चेयर रखते हैं, एक हम लोग उल्टी चेयर रखते हैं, इस साइड से जाओ चाहे उस साइड से जाओ, इस तरह से चप्पल रख दी गई थी। और फिर बच्चों को पूरा समझा दिया गया था कि यहाँ इस साइड में रुकना है, म्यूज़िक जब स्टॉप होगा तो फाइनली ये सब जो आउट होते जा रहे हैं सबको गिफ्ट मिलता जा रहा है। तो बच्चे और परेशान भी, जो आउट हो रहा है उसको गिफ्ट मिल रहा है, मतलब कि निकलते जाओ और अपना अपना गिफ्ट लेते जाओ। सबको पेन पाउच और चॉकलेट मिली बच्चों को, अपना अपना सब लेके बैठ रहे हैं, सबका एक जैसा है, किसी को देखना नहीं है। और लास्ट में शुभी जीती थी, मतलब जो बच्चों वाली पार्टी में लास्ट में शुभी थी तो उसको एक्स्ट्रा चॉकलेट थी। और फिर लेडीज गैंग का शुरू हुआ <laughs> एक एक करके यहाँ पर भी आउट होते <laughs> गए। बाद में योगिता भाभी और आशा बची हैं लास्ट में दो लोग <laughs> दो लोगों में फिर उन दोनों को भी इक्वली कर दिया गया, जैसे शुभी और जियांश थे उसमें दोनों को बराबर कर दिया गया था। बच्चों में क्या फर्स्ट क्या सेकंड क्या जाए, हम लोगों ने भी बस ऐसे ही किया। और लास्ट में आशा और योगिता भाभी थी, दो लोग बचे, <laughs> ये दोनों लास्ट में चल रही हैं। तो अब ये तो नहीं पता कि क्या हुआ लास्ट में, तो मतलब इसमें तो कंफ्यूजिंग हो गया था, लेकिन दोनों वही थी ना, चप्पल एक रखी थी एक्चुअली, अब वो बज रहा है, बाजा वही था। और फिर जेंट्स देख रहे हैं कि अच्छा अभी इन लोगों का हो रहा है, तो हम लोगों ने कहा चलो अब इन लोगों का भी करा लेते हैं, हम लोग का तो हो चुका है। लेडीज के बाद फिर जेंट्स लोगों की भी बारी की गई, यही म्यूजिकल चेयर वाला काम किया गया, उन लोगों को भी यही कराया हम लोगों ने कि जब भाई आप लोग भी इंजॉय करो, गेम खेलो। और हम सबको इतनी <laughs> हँसी बातें मस्ती और बीच बीच में जो जोक्स छूट छूटते हैं उसमें तो पूछो ही मत। सब बहुत ही फ्रेंडली हैं, बहुत अच्छे हैं, सबका नेचर अच्छा है, मिक्सअप अच्छे से हो जाते हैं और सब कोऑपरेट करते हैं। तो मतलब स्टार्ट टू एंड हमारी पार्टी शुरू हुई तब से लास्ट तक सबने एंजॉय किया। ऐसा नहीं कि कई बार होता ना ग्रुप में कोई एक अपना <laughs> मुंह घुमा लिए, किसी को कुछ मुंह बना लिए, कोई का मूड ऑफ हो गया या कोई अपने बच्चे को ही लेके बैठा है तो या किसी को कोई इश्यू हो गया, ऐसा कुछ नहीं था। और ऐसे ही इंजॉय होते हैं जब, तभी मजा आता है ना, मतलब तभी सब लोग इंजॉय करते हैं ऐसी पार्टी, ऐसा कहना चाहिए। तो बहुत अच्छा लगा, बच्चे तो इतने खुश। अभी सब प्लानिंग हो गई, अब हम लोग अगले महीने कहाँ जाएंगे, अगले महीने किसका बर्थडे होगा, तो किस तरीके से सेलिब्रेट करेंगे। फिर यहाँ खाट भी डली थी, खाने के बाद थोड़ा आराम भी कर लो, फिर सारा सामान याद से गाड़ी में रखना कि कुछ भी छूट ना जाए, रह ना जाए। फाइनली पैकिंग शुरू हो गई और शाम चार बजे हम लोग अपने घर के लिए निकले। तो यानी हमारा नौ से चार तक का टाइमिंग था और फुल एंजॉय हुआ। तो बस सब लोग ऐसे करके शिफ्ट में गए, दो बार गाड़ी से सामान गया, फिर एक शिफ्ट घर गए, और जो टू व्हीलर वाले थे वो तो सब साथ साथ में निकल ही गए। बहुत मजा आया। तो मुझे लगता है कि आप सभी को भी आज का व्लॉग जरूर पसंद आएगा। अक्सर व्यूवर्स कहते थे ना, अभिलाषा कुछ चेंज करो, कभी किचन से बाहर निकलो, कहीं जाओ तो दिखाओ, तो आज मैंने यही कोशिश की है। I hope कि आप सभी को आज का व्लॉग जरूर पसंद आएगा और सब लोग बताना कमेंट में कि आप सभी को कैसा लगा हमारा व्लॉग। और फिर कोशिश करूंगी मैं कि हम लोग नेक्स्ट टाइम जहां भी जाएं तो आपके साथ शेयर करेंगे।